Let's discuss about the future contracts. A future contract is a standardized legal agreement to buy and sell something at a predetermined price at a specified time in future. देखिए ये स्टैंडर्डाइज है। स्टैंडर्डाइज का मतलब इसका ये है कि आप एक सर्टन लॉट ही ख़रीदेंगे। ये नहीं है कि आप दो चार किलो में बात करें, नहीं, आप पूरी फसल का सौदा कर सकते हैं। आप एक लॉट ख़रीदें। अगर आप शेयर्स की बात करें तो आप शेयर्स भी जो हैं लॉट्स में ख़रीदते हैं, यानी सौ शेयर से कम नहीं आप ख़रीदेंगे। अगर पंद्रह या बीस शेयर ख़रीदना चाहेंगे तो वो नहीं मिलेंगे आपको, आपको पूरी लॉट ख़रीदना पड़ेगी। इसलिए इसको कहते हैं स्टैंडर्डाइज है। To buy and sell something at a predetermined price at a specified time in future. Again price settled होगी और फ्यूचर टाइम भी सेटलमेंट होगा कि कब ये आप ख़रीदेंगे। Between parties known not known to each other. Interesting है कि आप एक दूसरे को जानते भी नहीं है लेकिन सौदा हो रहा है। कैसे? कि आप कोई चीज़ ख़रीदना चाहते हैं तो आप जाएंगे ब्रोकर के पास, ब्रोकर ढूंढेगा कौन है जो इस चीज़ को बेचना चाहता है और इस डेट को इस प्राइस पर बेचना चाहता है। तो बेसिकली आप दोनों पार्टी यानी ख़रीदने वाला भी और बेचने वाला जो है, बेचने वाले को तो फाइंड आउट करना पड़ता है ब्रोकर को, और ख़रीदने वाले को ब्रोकर के पास खुद जाना पड़ता है। तो जब तक ये ब्रोकर है दरमियान में आप लीगली कवर्ड हैं, क्योंकि he is responsible, क्योंकि ये बाकायदा गवर्नमेंट का अपॉइंटेड पर्सन होता है। हमारे यहाँ जो मर्केंटाइल स्टॉक एक्सचेंज है पाकिस्तान में, उसमें ये बैठे हुए हैं और ये काम करते हैं और वो बायर और सेलर को मिलाते हैं। भले ही आप आमने सामने ना हो, लेकिन उनके रिकॉर्ड में आप बायर और सेलर दोनों का अकाउंट होता है। There are two persons, Imran buyer and Ahmed seller. अब देखिए अहमद कोई चीज़ बेचना चाहता है तो उसके पास चला जाएगा, यार इमरान कोई चीज़ ख़रीदना चाहता है तो वो ब्रोकर के पास जाएगा, और ब्रोकर जो है वो कोशिश करेगा कि इन दोनों को आपस में किसी तरीके से मिलाए, कोऑर्डिनेट करवाए आपस में। The current price of ABC shares on first January 2021 is ten rupees per share. अब देखिए करंट प्राइस तो दस रुपये है। And Imran expect the price of share will increase in the next few months. On the other hand, Ahmed expect the decrease in price of share in the next few months. अब देखिए एक जो है वो ये एक्सपेक्ट कर रहा है कि अगर मैं दस पर आज ख़रीदता हूँ तो हो सकता है तीन महीने के बाद इसकी प्राइस पंद्रह हो जाए।
दूसरी साइड पर जो दूसरा पार्टी है जो वो देख रहा है कि अगर प्राइस आज दस रुपये है तो हो सकता है ये कम हो जाए और मैं आज दस पर बेच दूँ तो बाद में कम पर ख़रीद कर आपको डिलीवरी कर दूँ। तो देखिए दोनों पार्टियाँ जो है ना, एक है वो एक्सपेक्ट करता है ज़्यादा बढ़ जाएगी, एक कहता है कि कम हो जाएगी। अब दोनों जो है गैम्बलिंग कर रहे हैं कि भाई हम जाएं मार्केट में और ये सौदा तय करवाएं, लेकिन अगेन एज I said वो खुद से नहीं जाएंगे, वो ब्रोकर के थ्रू जाएंगे। यहाँ ये जो ब्रोकर है इसका रोल प्ले होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ब्रोकर जो है वो इंपॉर्टेंट चीज़ है। ना Imran interested to buy ten thousand shares of ABC at twelve per share. अब वो कहता है जी मैं बारह पे भी ख़रीदने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि वो एक्सपेक्ट कर रहा है कि प्राइस जो है बारह से बढ़ जाएगी, तो इसलिए वो बारह पर भी ख़रीदने के लिए तैयार है। और जबकि जो broker is engaged to contact Ahmed who is interested to sell the share at twelve after three months. और ब्रोकर जो है वो फिर अहमद को निकाल लाएगा और वो तैयार होगा बारह में बेचने के लिए। अब देखिए सिंपल सी बात है कि एग्रीमेंट क्या कर रहा है, ब्रोकर कर रहा है, आप नहीं कर रहे डायरेक्टली, ब्रोकर के थ्रू जा रहे हैं, इसलिए लीगली आप कवर्ड हैं। देखिए the broker will ask for a margin of two thousand rupees. अब ये मार्जिन क्या होता है? देखिए ब्रोकर का एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो डील आपके दरमियान हुई है वो कंक्लूड हो, वो फाइनल हो, तो वो अपना ब्रोकर फीस तो लेगा ही लेगा, लेकिन टू फोर्स यू कि भी आप इस डील को कंप्लीट करें, एक मार्जिन डिमांड करता है। मार्जिन कितना होगा ये डिपेंड करता है, वो एक परसेंटेज के हिसाब से भी हो सकता है और एक सर्टन अमाउंट भी हो सकती है। अब वो परसेंटेज दोनों से मार्जिन लेगा, यानी ख़रीदने वाले ख़रीदने वाला भी ना भागे और बेचने वाला भी ना भागे, तो दोनों से मार्जिन जो है वो लेगा। मार्जिन कैसे है कि आपको वो पैसे जमा कराने पड़ते हैं उसके पास, ब्रोकर के पास। ब्रोकर आपका अकाउंट खोल लेगा और आपके अकाउंट में क्रेडिट कर देगा उतना ही पैसे जितना मार्जिन उसने फिक्स किया है। याद रखें कि मिनिमम मार्जिन रखना पड़ता है, अगर मिनिमम से किसी वजह से कोई कम हो रहा है तो आपको पूरा करना पड़ता है। वो बताता हूँ कैसे कम होता है, लेकिन एक सर्टन मार्जिन हर हाल में आपको पूरा करना पड़ता है। कम नहीं, ज़्यादा तो हो सकता है लेकिन कम नहीं हो सकता, और जो फिक्स मार्जिन है। अच्छा, इसी तरह से in this case the broker will transfer, sorry, if price of share increases to thirteen, बारह पे सौदा हुआ है ना, अब हो जाता है तेरह, तो एक रुपया शेयर का बढ़ गया, तो एक रुपया बढ़ने से ज़ाहिर है जो बेचने वाला है उसको नुकसान होगा, क्योंकि उसने तो बारह में बेचना है, तेरह में ख़रीद कर। अब वो एक रुपये का जो नुकसान है दस हज़ार शेयर पर, तो दस हज़ार का नुकसान जो है वो, सॉरी एक हज़ार का जो नुकसान है, अगर एक हज़ार शेयर है तो वो आपके एक के अकाउंट से, यानी बेचने वाले के अकाउंट से निकाल कर ख़रीदने वाले के अकाउंट में, यानी मार्जिन में ऐड कर देगा और फिर बेचने वाले को कहेगा कि ठीक है जी आप अपना मार्जिन पूरा करें। तो इस तरह से ये मार्जिन मेंटेन किया जा रहा है, यानी मार्जिन को किसी केस में भी हम नीचे नहीं ला सकते, वो एक सर्टन मार्जिन आपको मेंटेन करना पड़ता है। और इसकी रीज़न मैंने आपको बता दी कि broker is responsible to get the deal final, यानी वो कंक्लूड करवाएगा इस डील को जो तय हो गया है उसके हिसाब से, भले ही मार्केट में प्राइस कुछ भी है, लेकिन अगर आपने बारह रुपये में ख़रीदना है तो आपको बारह रुपये ही में मिलेगा। हो सकता है वो पंद्रह में ख़रीद कर आपको बारह में दे रहा हो तो उसको देखे तीन रुपये पर शेयर के हिसाब से नुकसान हो रहा होगा, लेकिन अगर उसकी प्राइस फ़र्ज़ करें बारह की बजाय दस ही रह जाती है तो ऑब्वियसली आपको बारह में ही मिलेगा और उसको दो रुपये बच जाएंगे क्योंकि वो दस रुपये में ख़रीद कर आपको बारह में देगा। इसलिए ब्रोकर जो है वो ये सारी डील फाइनल करता है, यानी अगर कम हो जाए तो मार्जिन में पैसे डालने पड़ते हैं, और अगर अच्छा मार्जिन जो है वो अल्टीमेटली एडजस्ट होता है, याद रखें मार्जिन उसकी कमीशन नहीं है, याद रखें ब्रोकर की कमीशन नहीं है, वो आपका पैसा है। जब आप फाइनल करेंगे डील को तो आप देखें कि कितने पैसे आपको ब्रोकर जो है दिलाएगा, देगा, वो देगा, क्योंकि पैसे जो है उसके थ्रू आपको मिलेंगे। ये है एक तरीका शेयर्स की फ्यूचर्स के बारे में। अच्छा, on first of March, thirty first March तक का है ना, the price of the shares reduces to eleven, ग्यारह हो जाती है। तो अब देखिए, in this case the broker will transfer one thousand from Imran to Ahmed margin. यहाँ पर वो उसको हज़ार रुपया ट्रांसफ़र करना पड़ेगा उसके मार्जिन में। Each party has to maintain a minimum margin, ये बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने कहा कि एक certain amount of margin maintain करना ही पड़ेगा, क्योंकि ब्रोकर जो है ना रिस्क नहीं लेता। देखिए, he is working for his fee, तो वो ये नहीं चाहेगा कि किसी वजह से आपकी डील कैंसिल हो। हाँ, ये पॉसिबिलिटी है कि वो आपस में ब्रोकर के थ्रू मिल जाए और ब्रोकर कहे कि जी ठीक है, हम ख़रीदना तो नहीं चाह रहे, मैं बेचना भी नहीं चाह रहा, लेकिन जो डिफरेंशियल है, जो उसमें चेंज है, वो पे ऑफ करके कंक्लूड कर लें। ये भी पॉसिबिलिटी है, यानी नॉट नेसेसरली कि थर्टी फर्स्ट मार्च को वो इतने शेयर ज़रूर ही ख़रीदे, नहीं, नॉट नेसेसरली। आप दोनों को कहें कि देखें जी ये डिफरेंसेस है, आप इतने पैसे इसको दे दें, deal is cancelled, deal is final. तो ये भी पॉसिबिलिटी है कि आपको फिज़िकल फिज़िकल बाइंग नहीं करनी ज़रूरी, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि जी मेरी प्राइस तो शायद पंद्रह से बीस हो जाएगी, तो आप कहेंगे नहीं जी मुझे तो शेयर चाहिए, तो आपको वो शेयर ही ख़रीद कर देगा, भले किस प्राइस पर ख़रीद रहा है। तो चूँकि एक प्राइस तय है पहले से, आपको उस प्राइस पर वो शेयर आपको दिलवाएगा, ब्रोकर जो है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो दिलवाएगा। इस तरह से वो यानी कंक्लूड भी कर सकता है end of thirty first March, या फिर दरमियान में किसी स्टेज पर वो आपस में तय कर लेते हैं कि जी इसको हम सेट ऑफ कर लेते हैं, जो डिफरेंशियल है मेरे ज़िम्मे कुछ निकलता तो मैं दे देता हूँ और उसके ज़िम्मे कुछ निकलता। अच्छा, इसमें एक दो वर्ड यूज़ होते हैं, short position and long position. बेचने वाला जो है वो शॉर्ट पोजीशन इख्तियार करता है और ख़रीदने वाला लॉन्ग पोजीशन इख्तियार करता है। कहते हैं तीन महीने के बाद उसने बेचना है। अब क्वेश्चन ये है कि अगर प्राइसेस में इतनी फ्लक्चुएशन है तो वो जो बेचने वाला है ना वो अब ख़रीदने वाले ख़रीद ख़रीदने के लिए भी तैयार हो जाता है किसी और से, तो वो आपकी शॉर्ट पोजीशन में भी आ जाता है और जो बेचने वाला है ख़रीदने वाला है वो लॉन्ग पोजीशन में चला जाता है। तो ये basically it's a very complicated game, लेकिन अगेन इसमें रिस्क कम है क्योंकि ब्रोकर के थ्रू आप जा रहे हैं, क्योंकि ब्रोकर जो है वो आपको हेल्प आउट कर रहा है कि आपने किस तरह से प्ले करना है। अब देखें on thirty first March the price of the share increase to fourteen. अब देखें जो ख़रीदने वाला उसको तो बारह में ही मिलेगा और जो बेचने वाला है उसको दो रुपये पर शेयर महंगा पड़ रहा है, ये उसको नुकसान हो जाएगा। और ये ब्रोकर की ज़िम्मेदारी है कि जो ख़रीदने वाला है उसको बारह रुपये में शेयर दे। अब शेयर नहीं भी दे तो कम अज़ कम उसका जो डिफरेंशियल अमाउंट है वो उसको मिलेगा और उसको वो फ़ायदा हो जाएगा, दूसरे को नुकसान हो जाएगा। तो डेफिनेटली एक पार्टी को नुकसान होता है तो दूसरी पार्टी को फ़ायदा होता है, लेकिन अल्टीमेटली जो ब्रोकर है वो आपके अकाउंट सेटल करेगा। That is his responsibility. Thank you very much.